नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। एक साथी ने सवाल पूछा कि सर मैं अपने परिवार को कैसे कन्विंस करूँ, मुझे राजनीति में आना है लेकिन परिवार वाले नहीं मान रहे हैं, और क्या कन्विंस करूँ या ना करूँ, या बिना कन्विंस करे भी काम चल जाएगा। आ, साथियों, वैसे तो मैंने इस पर एक वीडियो पहले भी बनाया था, बट मैं इस पर थोड़ा और डिटेल में बताने की कोशिश करता हूँ कि कैसे समझाया जाए। पहली बात तो ये बात सही है कि यदि परिवार का समर्थन ना हो तो राजनीति में सफलता प्राप्त करने में बहुत बहुत दिक्कत आने वाली है, क्योंकि जब परिवार साथ दे रहा होता है ना तो बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। आपको राजनीति में बहुत समय लगाना पड़ेगा, आना जाना पड़ेगा, खर्चा करना पड़ेगा, पैसा लगेगा। परिवार अगर सपोर्ट करेगा तो परिवार आपका साथ दे देगा। यदि मान लीजिए परिवार साथ नहीं है तो उस समय पर आपको ये सब खुद करना पड़ेगा, प्लस परिवार की भी बुराइयां सुननी पड़ेंगी। अच्छा, राजनीति में शुरुआत में तो कुछ अचीवमेंट मिलता ही है, मतलब in terms of monetary terms में तो कुछ मिलेगा ही नहीं, उल्टा जेब से लगाना पड़ेगा पैसा। और जब आप सफल भी हो जाएंगे तब भी बहुत लिमिटेड संसाधन होंगे, आपकी सैलरी लिमिटेड आएगी, उस सैलरी में आपको खर्चा करना पड़ेगा। और यदि आप में से कोई सोचे कि आने वाले समय में जब आप सांसद विधायक बनेंगे आप करप्शन कर पाएंगे, गड़बड़ कर पाएंगे, तो इसकी संभावना ना के बराबर है साहब। ऑलरेडी सिस्टम बहुत सारा ट्रांसपेरेंट हो चुका है, कुछ और सिस्टम 2024 में बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होने वाला है, तो इसकी संभावना बिल्कुल कम हो जाएगी। तो राजनीति में समस्या क्या आती है, अगर परिवार साथ ना दे तो मॉनेटरी टर्म्स में शुरुआत में भी पैसा लगेगा और बाद में भी बहुत स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं होने वाली है। तो फिर परिवार शुरुआत में बोलने लगता है, भाई क्यों अपना समय बर्बाद कर रहे हो। अगर पढ़ा लिखा बच्चा होता है, नॉलेजेबल होता है, इंटेलिजेंट होता है, कुछ अच्छी जॉब कर रहा होता है या अच्छी जगह सेटल होता है, तो फिर माँ बाप का प्रेशर और ज़्यादा होता है कि भाई क्यों ये सब करना, क्या ज़रूरत पड़ी है आपको राजनीति में आने की, क्या ज़रूरत पड़ी है ये सब करने की, अपना समय क्यों बर्बाद कर रहे हो, जीवन में कुछ होने वाला नहीं है, सफल होने वाले नहीं हो। अच्छा मान लीजिए महिला है तो, अच्छा वर्किंग महिला है तो, अगर हाउसवाइफ है तो, अगर अनमैरिड है तो, तो दिक्कतें और अलग होंगी। तो हर एक के साथ समस्या तो है, लेकिन जो सेकंड पार्ट है ये क्या परिवार को कन्विंस करना ज़रूरी है, ये इसके बारे में मैं पहले बात करता हूँ, फिर कैसे करना है उस पर बात करूँगा। बिल्कुल ज़रूरी है, कन्विंस करते रहिए, मानेंगे नहीं मुझे मालूम है, मेरे भी पेरेंट्स बहुत बाद में माने, आज वो मुझे अप्रिशिएट भी करते हैं, सपोर्ट भी करते हैं, आज दस जगह मेरा एग्जाम्पल भी देते हैं कि मेरा बेटा ये कर रहा है, वो कुछ बड़ा करना चाहता है, जीवन में बहुत बड़ा करेगा, बहुत काबिल है। लेकिन शुरुआती दिनों में ऐसा नहीं था। जब मैंने 2006 में ये इंस्टीट्यूशन शुरू किया तो मेरी फैमिली ने मुझे उतना सपोर्ट नहीं किया था, क्योंकि उनको लगता था कि नहीं यार ये तो समय की बर्बादी है, पैसे की बर्बादी है, इससे तो सफलता मिलने वाली नहीं है, कैसे करेगा, कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, बहुत सारे डाउट थे। और ये बात जायज़ भी है, आप अपने ऊपर लीजिए ना। जो लोग मैरिड हैं इसको देख रहे हैं या जो लोग थोड़ी ज़्यादा उम्र के हैं, वो इस बात को शायद ज़्यादा समझ पाएंगे। माँ बाप बच्चों के दुश्मन नहीं होते हैं, माँ बाप बच्चों से नफरत नहीं करते हैं, वो प्रेम करते हैं। उन्हें डर होता है, उन्हें, मेरे बच्चे छोटे हैं लेकिन मुझे उनके भविष्य को लेकर अभी से चिंता होती है। तो जब वो बड़े होंगे और जब वो लग रहा होगा कि काबिल हैं, कुछ कर सकते हैं, और वो वो ना करके जो मैं सोच रहा हूँ कुछ और करेंगे और जिसमें उन्हें सफलता भी नहीं मिल रही होगी, तो दुख होगा।
और जब मन दुखी होगा तो इंसान क्या कहेगा? उसको समझाने की कोशिश करेगा कि नहीं बेटा ठीक नहीं है, मुझे ठीक नहीं लग रहा है। क्यों? क्योंकि नतीजे नहीं है ना सामने। और कड़वी सच्चाई क्या है? दुनिया परिणामों को इनाम देती है, प्रयासों को इनाम नहीं देती है। आपने पचास बार प्रयास किया, परिणाम क्या निकला? सीधी सी बात है माँ बाप के लिए भी यही यही क्वेश्चन आएगा कि प्रमाण परिणाम क्या निकला, रिजल्ट क्या है? सो एफर्ट्स कोई नहीं देखेगा, रिजल्ट हर किसी को चाहिए होगा। आपके एफर्ट बेकार भी जा सकते हैं, ये भी बात सही है, उनका तजुर्बा, ये बात सही है राजनीति में, क्योंकि 99% percent people who enter into politics failed, निन्यानवे प्रतिशत लोग फेल होते हैं। ऐसा नहीं है वो समय नहीं लगा रहे होते, ऐसा नहीं है वो पैसा नहीं लगा रहे होते, समय भी लगता है, पैसा भी लगता है, संसाधन भी लगते हैं, और एंड में कुछ नहीं मिलता। और बहुत सारे लोग तो शिकार बन जाते हैं, उन्हें शिकार बना लिया जाता है राजनीति का, क्योंकि उनको पता ही नहीं उनको शिकार बनाया जा रहा है। तो आपको शिकार बनने से भी बचना है कि कोई आपका शिकार ना बनाए, कोई आपके संसाधनों का, आपके रिसोर्सेज का मिसयूज ना करे। अपनी इच्छा से आप खर्च करें ठीक है, लेकिन जबरदस्ती नहीं होना चाहिए, दबाव नहीं होना चाहिए। तो माँ बाप गलत नहीं है, पहली बात तो ये समझनी है। दूसरा, माँ बाप की साइकोलॉजी को समझना है। उनकी साइकोलॉजी क्या है? मैक्सिमम लोग फेल होते हैं, जो सही है। पास रिजल्ट रिजल्ट भी ये दिखाते हैं, पास रिकॉर्ड भी ये दिखाते हैं। और जिनके परिवार का कोई व्यक्ति कभी एमएलए नहीं रहा, एमपी नहीं रहा, मंत्री नहीं रहा, ग्राम प्रधान नहीं रहा, जिला पंचायत सदस्य नहीं रहा, राजनीति में नहीं रहा, वो वो कैसे कैसे उनके घर वाले स्वीकार कर लें कि तुम सफल हो जाओगे? और क्यों कर लें वो इस बात को स्वीकार नहीं करेंगे ना, नहीं करना चाहिए उन्हें। लेकिन अब आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है? आप फिर भी उन्हें समझाते रहें। आज नहीं मानेंगे, कल नहीं मानेंगे, परसों नहीं मानेंगे, एक दिन मानेंगे। कब मानेंगे? जब आप आहिस्ता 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 ग्रो कर रहे होंगे, जब आहिस्ता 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 आपकी पर्सनैलिटी में इंप्रूवमेंट हो रहा होगा, जब आहिस्ता आहिस्ता आपकी फैन फॉलोइंग बढ़ रही होगी, जब लोग आपके पास अपनी समस्याएं लेकर के आने लगेंगे, जब आप कलेक्टर के साथ, एसएसपी के साथ, जब पुलिस ऑफिसर के साथ लोगों की समस्याओं के समाधान के लिए मिल रहे होंगे, जब कहीं पर कोई डिस्प्यूट होगा, कोई प्रॉब्लम होगी और लोग आपको बुलाने आएंगे आपके माता पिता के सामने, आपके परिवार वालों के सामने कि अपने बेटे को भेज दीजिए, मध्यस्थता करनी है, बीच बचाव कराना है, उनकी बात सम्मान लेते हैं, वो सम्माननीय है, हमारे रिस्पेक्टेबल है। जब मोहल्ले में आपके माता पिता निकलेंगे, आपके भाई, आपका बहन, आप, आपके रिश्तेदार निकलेंगे और उनकी रिस्पेक्ट हो रही होगी आपकी वजह से, तब तब स्वीकार करेंगे। लेकिन कन्विंस करते रहिए। एक दिन ऐसा आएगा माँ बाप को स्वीकार करना पड़ेगा अगर आप सही हैं तो, और यदि वो सही हैं तो फिर आपको उनकी बात भी मान लेनी मान लेनी चाहिए। मान लीजिए आप शिकारी हो रहे हैं राजनीति का, एक दो साल राजनीति में लगाया, सफलता नहीं मिली, कोई बात नहीं, कुछ कहीं नहीं पहुंचे, नहीं दिक्कत है, लेकिन दस साल हो गए, पंद्रह साल हो गए। अभी आज भी एक काउंसलिंग आया था, एक फ़ोन आया, मैं हैरान हुआ उस व्यक्ति के बारे में बात करके। पच्चीस वर्ष से राजनीति में है, पच्चीस वर्ष, और हर साल हर त्योहार पर अपने नेताओं के, एमपी के, एमएलए के पोस्टर्स लगाते हैं, बैनर्स लगाते हैं, होर्डिंग लगाते हैं, प्रचार प्रसार करते हैं, कार्यक्रम करते हैं। हर साल ऑन एन एवरेज डेढ़ से दो लाख रुपए खर्च कर रहे हैं, पच्चीस वर्ष लगा दिए, और इस बार उन्हें पार्षद की टिकट बोला गया था, लेकिन इस बार भी मना हो गई है।
अब बताइए उस व्यक्ति के बारे में क्या होगा? ठीक है, अभी चुनाव होने थे, लॉकडाउन आ गया, चुनाव टल गए हैं, लेकिन टिकट नहीं मिलेगी उसको, ये कंफर्म हो गया। अब क्या क्या बोलूं, मुझे क्या सलाह देनी चाहिए उस व्यक्ति को? शिकार ही तो कहा जाएगा। अच्छा एक दो साल, पाँच साल लगाए होते, लाख, दो लाख, पाँच लाख रुपए खर्च होते, समझ जाता। पच्चीस तीस लाख रुपए, पच्चीस वर्ष जवानी के लगा दिए उस व्यक्ति ने। उसके माता पिता क्या वो सही साबित नहीं कर दिया उसने? तो हमें क्या करना है? हमें राजनीति में जाना है, लेकिन माँ बाप को भी कन्विंस करते रहना है और खुद को भी डेवलप करना है, खुद का भी विकास करना है। कैसा? मेंटल स्तर पर विकास, राजनीतिक रूप से विकास, शारीरिक रूप से विकास, communication wise development, team building wise development, ताकि हर स्तर पर आप पहले से आगे दिखें। जब आपकी पर्सनैलिटी में इंप्रूवमेंट दिखेगा, जब आपकी टीम बड़ी हो रही होगी, जब आपके साथ बहुत सारे लोग जुड़ रहे होंगे, जब आपका मान सम्मान हो रहा होगा, तब तब देखिएगा। मान लीजिए आप पाँच साल राजनीति को देते हैं, पाँच साल में आप अपनी टीम बिल्ड कर लेते हैं, माता पिता को कन्विंस करते रहते हैं, उनकी ना नुकर झेलते रहते हैं, कभी उनकी बात सही हो जाती है, कभी आपकी थोड़ी बात सही हो जाती है, करते रहते हैं और करते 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 आपकी दस हज़ार लोगों की टीम बन गई। अब एक बर्थडे आया आपका और आपने अपने माता पिता को कहा कि भाई मैं एक कार्यक्रम करना चाहता हूँ अपने बर्थडे का और मेरे कुछ लोग आएंगे। उन्होंने पूछा कितने लोग आएंगे? भाई मेरे दस हज़ार लोग हैं, कम से कम एक हज़ार तो आएंगे। हैं दस हज़ार लोग, एक हज़ार? ये तुमने कब किया, कैसे किया? फिर तुम बता सकते हो कि मैंने ये ऐसे ऐसे काम किया, मैंने ऐसे अपनी टीम बिल्ड की, मैंने इस तरह से लोगों को अपने साथ जोड़ा, इस तरह से मैंने कनेक्टिविटी पैदा की। अब वो पूछें खर्चा कौन करेगा? वो सब लोग मिलकर के खर्चा करना चाहते हैं, मेरा बर्थडे का कार्यक्रम है, दस लाख रुपए खर्च होगा, वो सब खुद करेंगे। इससे बड़ी अचीवमेंट उनके लिए क्या होगी कि उनके बच्चे के ऊपर कोई दस लाख रुपए खर्च करने को तैयार है। आज की डेट में जब दस रुपये कोई खर्च नहीं करता साहब। अब समस्या है कि ऐसे लोग आपको मिलेंगे कैसे? क्या मेंटली प्रिपेयर है कि आपको उन लोगों को ढूंढने के लिए कितनी मेहनत करनी है? एक एक व्यक्ति, एक एक व्यक्ति आपके लिए जैम होता है, हीरा होता है। जैसे हीरे को निकालना पड़ता है, उसको तराशना पड़ता है, उसको शार्पनिंग करना पड़ता है, कटिंग करना पड़ता है, ऐसे एक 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 लीडर ऐसे तैयार किया जाता है साहब। आपकी टीम में दस बीस पचास लीडर होने चाहिए ना। उसमें समय भी लगेगा, उसमें पैसा भी लगेगा, मेहनत भी लगेगी। नौकरी कर रहे होगा तो सात आठ घंटे दस घंटे की नौकरी होगी, तीन चार घंटे फिर राजनीति को देना पड़ेगा, फेसबुक पर बैठना पड़ेगा, व्हाट्सएप पर चर्चा करनी पड़ेगी, ग्रुप में पार्टिसिपेशन करना पड़ेगा, उनके हर दुख सुख में शामिल होना पड़ेगा। समय भी लगेगा, संसाधन भी लगेंगे और परिवार के तो शिकायत सुनोगे क्योंकि जो समय होगा छुट्टी वाला दिन भी और बाकी समय भी सब राजनीति को देना पड़ेगा। बट शुरुआत में होगा। बट मैंने देखा है जब वो वही व्यक्ति सफल हो जाता है ना, और मैं लिख कर दे रहा हूँ, जिस दिन आप सांसद विधायक मंत्री बन गए ना, उस दिन सबसे ज़्यादा खुश अगर कोई होगा तो आपके माता पिता, आपके परिवार के लोग होंगे। तो आपको उन्हें कन्विंस करने की आदत डालनी है। आप कैसे कन्विंस करना है? छोटे छोटे अपनी अचीवमेंट्स बताओ उनको।
जब आपने किसी को लीडर तैयार किया, वो बताओ उनको। जब आप कहीं किसी कार्यक्रम में गए, चीफ गेस्ट के तौर पर आपको बुलाया गया, वो वो फोटोग्राफ दिखाओ। जहां आपने स्पीच दी वो दिखाओ। आपने फेसबुक पर आकर के कोई बात रखी, कोई मुद्दा रखा और प्रशासन ने उस बात को माना, वो दिखाओ। कहीं आपको बुलाया गया मीडिएटर के रूप में, वहाँ वो दिखाओ। कहीं आपका स्वागत किया गया, आपको कहीं ऐसी जगह बुलाया गया जहाँ पर मान सम्मान दिया गया, मंच आपके लिए सजाया गया, आपको स्पीच देने का मौका मिला, इन सब बातों को उन्हें बताओ। और फिर आहिस्ता आहिस्ता कन्विंस होगा। एक दिन नहीं लगेगा, एक साल, दो साल, तीन साल लग जाएंगे, इतना समय लग जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता कन्विंस होने शुरू होंगे और जब कन्विंस हो जाएंगे तब देखेगा कि तब कितना मज़ा आने वाला है। बहस नहीं करनी है। चलो क्या करते हैं, बहस करना शुरू कर देते हैं माता पिता से, परिवार वालों से, जो मैरिड लेडी हैं वो अपने हस्बैंड से, जो हस्बैंड है वो वाइफ से, बच्चों से बहस करना, नहीं मुझे तो राजनीति करनी है, मैं ये छोड़ दूँ, कुछ नहीं छोड़ना है, सबको साथ लेकर चलना है। और ये जो छोड़ने की आदत है ना, इसको भी, इसको आदत को छोड़िए आप, क्योंकि आज छोड़ते रहेंगे ना, आज इसको छोड़ेंगे, कल इसको छोड़ेंगे, परसों इसको छोड़ेंगे, कब तक क्या क्या छोड़ेंगे, एक दिन दुनिया छोड़कर जाना पड़ जाएगा, सब अकेले हो जाएंगे।